देखो बच्चों, एक माइक्रोकूलम चार्ज कितनी लाइन प्रोड्यूस करता है या एक माइक्रोकूलम चार्ज कितना फ्लक्स प्रोड्यूस करता है, अगर हम इस बारे में बात करें तो उसका जवाब मिलता है हमको गॉस थ्योरम से। ठीक है, आज का हमारा टॉपिक होने वाला है गॉस थ्योरम इन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, और हम इसको प्रूव भी करेंगे कि आखिर कितना चार्ज कितने लाइंस प्रोड्यूस करता है, इलेक्ट्रिक लाइंस प्रोड्यूस करता है, और कितने एरिया से वो निकले तो उसका फ्लक्स कितना बनता है। तो हमको यही आज पढ़ना है। ठीक है बच्चों, तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले चार्ज है गॉस थ्योरम इन इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। मान लेते हैं कि एक चार्ज हमारे पास है क्यू, ठीक है, जैसे कि यहाँ पे मान लो ये चार्ज हो गया हमारा क्यू, और ये चार्ज एक स्फीयर के अंदर रखा हुआ है। ठीक है, तो हमें बताना है कि इस चार्ज से कितना फ्लक्स प्रोड्यूस होता है। ठीक है, इससे electric field जाती है बाहर की तरफ। वैसे तो इस चार्ज से हर एक डायरेक्शन में electric field निकलेगी, पर हम क्या करते हैं, हम एक से ही बाकी एरिया का कैलकुलेट कर लेते हैं। ठीक है, एक electric field लाइन को मल्टीप्लाई करते हैं उसके एरिया से। ठीक है, तो हमने अभी पिछली क्लास में जो फ्लक्स निकालना सीखा था, इस चार्ज से कितना फ्लक्स प्रोड्यूस होगा वो होता है हमारा total flux integration, close integration किसी surface के लिए ई डॉट डी एस। तो ये हमने पिछली क्लास में फॉर्मूला पढ़ा था। ठीक है बच्चों, और देखो यहाँ पे ये सर्कल और ये, ये बताता है हमको closed surface. तो जो ये स्फीयर है ये एक closed surface है। ठीक है, अब जो गॉस ने कहा था, गॉस ने कहा था जो फ्लक्स होता है, जो टोटल फ्लक्स है वो इक्वल होता है Q divide by epsilon naught के। और Q क्या है, जो चार्ज उस बॉडी के अंदर है, इनसाइड चार्ज को। ठीक है, अगर कोई चार्ज इसके मान लेते हैं हम बाहर रखा है तो उससे इस बॉडी में कोई फ्लक्स प्रोड्यूस नहीं होगा, वो हम आगे देखेंगे कैसे। ठीक है, तो चार्ज होना चाहिए अंदर की तरफ, तो जो इनसाइड चार्ज है वो ही फ्लक्स को प्रोड्यूस करता है। ये गॉस थ्योरम ने कहा था, गॉस ने यही कहा था। ठीक है, तो, तो फ्लक्स, ये भी फ्लक्स को रिप्रेजेंट करता है और ये भी, तो ये दोनों आपस में इक्वल है। ठीक है, चलो इसका प्रूव करते हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया हुआ है कि ये फॉर्मूला अगर आया है तो कहाँ से आया है। ठीक है, ठीक है बच्चों, यहाँ से हम प्रूव करते हैं। इस चार्ज से electric field निकलती है बाहर की तरफ, तो electric field कितना होगी, मैं अभी एक काम करता हूँ, यहाँ पे लिख लेता हूँ, चलो ठीक है, one by four pi epsilon naught Q divide by R square, और ये होती है नॉर्मल डायरेक्शन में, ठीक है, बाहर की तरफ। ठीक है, अब हम इस फॉर्मूले में इसको रखते हैं, जो फ्लक्स हमारा है ई की वैल्यू रखेंगे तो ये हो जाएगा one by four pi epsilon naught Q R square और डी एस। अच्छा देखो बच्चों, जो जब हम इसका डॉट प्रोडक्ट हटाएंगे तो यहाँ पे लिखेंगे cos zero degree. Cos zero degree हम क्यों लिखेंगे, क्योंकि electric field और नॉर्मल दोनों सेम डायरेक्शन में है तो एंगल जीरो हो जाएगा, कोस जीरो होता है वन। अब देखो ये जो पूरी electric field है ये आ जाएगा बाहर, तो फ्लक्स आ गया Q four pi epsilon naught R square. Integration हमको करना है डी एस का। डी एस मतलब ये स्मॉल एरिया है और हम हमको पूरी बॉडी का इंटीग्रेशन करना है, ठीक है बच्चों। तो कितना एरिया है एक स्फीयर का जिसकी रेडियस are होती है, उसका एरिया कितना होता है four pi epsilon naught R square. ये हो जाएगा हमारा फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है। अब यहाँ पे देखो फोर पाई से four pi cancel, R square से आर स्क्वायर कैंसिल, तो फ्लक्स कितना आया हमारा, ये आया Q divide by epsilon naught. तो ये हो गया ना प्रूफ। तो फ्लक्स हमारा Q divide by epsilon naught होता है। देखो बच्चों, अब हम देखते हैं अगर हमने सेंटर पे रखा हुआ है वन माइक्रोकूलम चार्ज, तो इससे कितनी लाइनें प्रोड्यूस होती है, उनकी संख्या कितनी है, वो हमको कैलकुलेट करना है, ठीक है। Flux produce by one microcoulomb charge, तो फ्लक्स का फॉर्मूला वही होता है Q divide by epsilon naught, जो अभी प्रूव किया है। चार्ज हमारा वन माइक्रोकूलम है और एप्सिलॉन नॉट की हमने वैल्यू यहाँ पे पुट कर दी है। जैसे ten raise to power twelve ऊपर जाएगा तो ऊपर पावर आ जाएगी सिक्स। अब वन को one point eight point eight five से अगर हम डिवाइड करेंगे, ठीक है, तो आएगा हमारा one point one three multiply ten raise to power five, ठीक है। तो इतनी लाइनें पास होगी, ठीक है बच्चों। तो ये काफ़ी बड़ा नंबर है, ये कितना नंबर है, लगभग लगभग एक लाख के आसपास, ठीक है, या उससे ज़्यादा। तो इतनी लाइनें प्रोड्यूस करता है वन माइक्रोकूलम चार्ज। अगर चार्ज को डबल करोगे तो ये ज़्यादा डबल हो जाएगा। अच्छा देखो बच्चों, इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग जो फ्लक्स है वो सिर्फ चार्ज पे डिपेंड करता है और उस मीडियम में जिसमें वो रखा हुआ है, ये किसी सरफेस एरिया पे डिपेंड नहीं करता। अभी हमने एक स्फीयर माना है जिसकी रेडियस are है। अगर हम एक बड़ा स्फीयर माने और जिसकी रेडियस अलग हो, इससे डबल ट्रिपल कुछ भी हो, तो लाइनें तो सेम ही प्रोड्यूस होगी, क्योंकि लाइनें कहाँ से प्रोड्यूस हो रही है, सोर्स से, तो surface अगर आप बड़ा भी मान लोगे तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, फ्लक्स उसका ओवरऑल सेम ही रहेगा। ठीक है, तो जैसे वन माइक्रोकूलम इतनी लाइनें पास करता है, अगर सेंटर में टू माइक्रोकूलम चार्ज रखा हो तो डबल करेगा, तीन रखोगे तो ट्रिपल करेगा। हाँ, ये हो सकता है कि जो हमारी बॉडी है वो अलग-अलग टाइप की हो, जैसे कि हो सकता है कि क्यूब हो, क्यूबॉइड हो, और हमसे पूछा जाए कि एक surface पे कितना निकलेगा, जो एक surface होता है उससे कितना चार्ज निकलेगा, तो हम क्या करेंगे, टोटल फ्लक्स निकालेंगे और जितने उस बॉडी के सेक्शन है उतने से डिवाइड कर देंगे। वो हम आगे देखेंगे इसको कैसे कैलकुलेट करते हैं। ठीक है बच्चों, तो चलो मिलते हैं हम अगली वीडियो में।